नंबर एक, पेशवा बालाजी विश्वनाथ 1713 से 1720 ईस्वी तक। बालाजी विश्वनाथ कोंकण के ब्राह्मण कुल से संबद्ध था। अक्टूबर 1707 ईस्वी में जब ताराबाई तथा शाहू के मध्य मराठा राज्य में युद्ध छिड़ा तो बालाजी ने शाहू का साथ दिया। अपनी कूटनीति से उसने ताराबाई अर्थात यशुबाई के सेनापति धनाजी को अपने पक्ष में कर लिया और युद्ध जीत लिया। धनाजी की मृत्यु के बाद उसका पुत्र चंद्रसेन सेनापति बना। इसकी सहानुभूति ताराबाई के साथ थी। संभावित विश्वासघात से बचने के लिए छत्रपति शाहू ने सेना करते नामक नया पद सृजित किया, जिसका अर्थ था सेना का संगठन करने वाला। इस नए पद पर पेशवा को नियुक्त कर दिया गया। इससे सेना पर भी पेशवा का नियंत्रण हो गया। 1712 ईस्वी में पुनः मराठा राज्य घरेलू अंतरकलह का शिकार हुआ। शाहू का सेनापति चंद्रसेन ताराबाई से जा मिला तथा सीमा रक्षक कन्होजी आंगड़े ने शाहू को बंदी बना लिया। दिल्ली में शाहू के समर्थक जुल्फिकार खां की दरबारी गुटबंदी में हत्या कर दी गई। अतः शाहू का भाग्य निम्नवत स्तर पर आ गया। इस समय शाहू को संकट से उबारने में पेशवा बालाजी विश्वनाथ की अहम भूमिका थी। उसने आंगड़े की राष्ट्रीयता को ललकारा और बिना युद्ध के ही उसे शाहू के पक्ष में कर लिया। बालाजी विश्वनाथ की मुख्य सफलता मुगल बादशाह की ओर से सैयद हुसैन अली द्वारा मराठों से की गई संधि थी। सैयद बंधुओं में से सैयद हुसैन अली को मुगल बादशाह ने दक्षिण का सूबेदार बनाया था। इसका उद्देश्य दोनों सैयद बंधुओं को दरबारी राजनीति से पृथक करना था। अपने भाई को दरबारी षड्यंत्र से बचाने के लिए दक्षिण में सैयद हुसैन अली ने मराठों से संधि की। इसके तहत मराठों को उदार रियायतें दी गईं तथा मुगल सम्राट के संरक्षक की भूमिका दी गई। यह संधि मराठों के लिए अत्यंत हितकारक रही। दुर्बल मुगल सम्राट फर्रुखशियर तथा मराठा क्षत्रप शाहू की सहमति से यह अस्तित्व में आई। इसके तहत नंबर एक, शाहू को शिवाजी के राज्य के उत्तराधिकारी के रूप में मान्यता दे दी गई। नंबर दो, शाहू को मुगल सम्राट को दस लाख रुपए वार्षिक कर खिराज के रूप में देने थे। नंबर तीन, शाहू की माता तथा अन्य संबंधियों जो मुगलों की कैद में थे रिहा किए जाएँगे। नंबर चार, पंद्रह हज़ार की घुड़सवार सेना मुगल सेवा में देना था। नंबर पाँच, दक्षिण भारत के छह सूबों की चौथ एवं सरदेशमुखी का अधिकार मराठों को दिया। इस संधि के बाद सैयद बंधुओं ने मराठों की सहायता से फर्रुख शेर को हटाकर रफीउद दर्जात को सम्राट बनाया। इस प्रकार पहली बार मराठों ने मुगल दरबार की सियासत में प्रभावशाली हस्तक्षेप किया था। इस संधि से मराठे दक्षिण भारत में संप्रभु शक्ति बन गए तथा चौथ एवं सरदेशमुखी कर वसूल करने का अधिकार भी उन्हें मिल गया।
सर रिचर्ड टेंपल ने इस संधि को मराठा साम्राज्य के महाधिकार पत्र या Magna Carta of Maratha dynasty की संज्ञा दी है। बालाजी विश्वनाथ ने मराठा साम्राज्य को एकजुट कर उस पर शाहू के अधिकार को मान्यता दिलाई। इस सफलता से वह मराठों का प्रिय नेता बन गया। अब मराठे उत्तर भारत और मुगल दरबार की राजनीति में प्रत्यक्षतः भाग ले सकते थे। 1720 ईस्वी में बालाजी विश्वनाथ की मृत्यु हो गई। नंबर दो, बाजीराव प्रथम 1720 ईस्वी से 1740 ईस्वी तक। बालाजी का ज्येष्ठ पुत्र 19 वर्ष की आयु में पेशवा बना। बाजीराव प्रथम योग्य पिता का योग्य पुत्र था। उसने हिंदू पद पादशाही के आदर्श का प्रचार किया तथा इसे लोकप्रिय बनाकर धर्म के आधार पर विभिन्न हिंदू राजाओं को मुगलों के विरुद्ध एकजुट करने का प्रयास किया। उसने शाहू को मुगल साम्राज्य की पतोन्मुख दशा का लाभ उठाकर निष्कंटक हिंदू राज्य की स्थापना हेतु प्रयत्न करने को कहा। इसने शाहू को इन शब्दों में प्रेरित किया, समय आ गया है, आओ इस पुराने वृक्ष के खोखले तने पर प्रहार किया जाए, शाखाएँ अपने आप गिर जाएँगी। वह अत्यधिक महत्वाकांक्षी एवं आक्रामक था। उसने क्षेत्रीय शक्तियों पर विजय प्राप्त की तथा दक्षिण में अपनी सर्वोच्चता स्वीकार करने के बाद उत्तर विजय की योजना बनाई। अब हम विभिन्न शक्तियों से उसके संबंधों का अध्ययन करेंगे। दक्कन से संबंध। दक्कन में मुगल सूबेदार निजामुल मुल्क दक्षिण में अपना अधिकार जमाने का आकांक्षी था। वह दक्कन में मुगल द्वारा प्रदत्त पद से संतुष्ट नहीं था, अतः उसने मराठों में फूट डालने की सोची। इसके लिए उसने शिवाजी के वंशज कोल्हापुर के शंभूजी को सैन्य सहायता देकर शाहू के विरुद्ध लड़ने के लिए प्रोत्साहित किया। इस समय पेशवा कर्नाटक अभियान पर था। कर्नाटक अभियान से लौटने के बाद पेशवा ने 7 मार्च 1728 ईस्वी को पालखेड़ के निकट निजाम को पराजित किया तथा उसे मुंगी शिवा गाँव की संधि करने को बाध्य किया। इसके तहत निजाम ने अपनी पराजय स्वीकार की तथा शाहू को चौथ और सरदेशमुखी कर देना भी स्वीकार किया। शंभूजी को निजाम के साथ षड्यंत्र के लिए भी पेशवा ने दंडित किया। पेशवा ने उससे 1731 ईस्वी में वरना की संधि पर हस्ताक्षर कर शाहू की अधीनता स्वीकार करवाई। गुजरात एवं मालवा। गुजरात में मुगल सूबेदार सर बुलंद खां से मराठों ने 1730 ईस्वी में एक संधि की। इसके तहत गुजरात ने भी मराठों को चौथ एवं सरदेशमुखी कर वसूल करने का अधिकार दे दिया गया। मालवा दक्कन और उत्तर भारत को जोड़ने वाली कड़ी थी। दक्कन तथा गुजरात को जाने वाले व्यापारिक मार्ग यहाँ से गुजरते थे। महाराष्ट्र पर मुगल आक्रमणों के प्रतिकार स्वरूप मराठों ने मालवा पर हमले प्रारंभ किए। 1735 ईस्वी के आसपास मालवा पर पूरी तरह से मराठों का अधिकार हो गया। इस प्रकार पेशवा बाजीराव के काल में उत्तर भारत में मराठा शक्ति का उदय हुआ। बुंदेलखंड से संबंध।
मालवा के पूर्व में यमुना व नर्मदा नदी के मध्य का पहाड़ी क्षेत्र बुंदेलों के अधीन था। बुंदेले राजपूतों की एक शाखा थी। यह क्षेत्र इलाहाबाद की सूबेदारी में आता था। इलाहाबाद के सूबेदार मोहम्मद खां बंगश ने बुंदेलों को समाप्त करने की ठानी। ऐसे में बुंदेला नरेश ने मराठों से सहायता मांगी। 1728 ईस्वी में मराठों ने बुंदेलखंड के सभी क्षेत्र जो मुगलों ने जीते थे वापस छीन लिए। कृतज्ञ बुंदेला नरेश ने कालपी, सागर, झांसी तथा हृदयनगर के क्षेत्र पेशवा को निजी जागीर के रूप में सौंप दिए। दिल्ली पर आक्रमण। मराठों से मुगलों को बुंदेलखंड में मिली एक छोटी पराजय को मुगल दरबार में सआदत खां ने अतिशयोक्तिपूर्ण वर्णन किया था। पेशवा ने मुगल सम्राट को मराठा शक्ति की एक झलक दिखलाने हेतु दिल्ली पर आक्रमण किया। 500 घुड़सवारों के साथ वायु वेग से पेशवा 29 मार्च सत्रह ईस्वी को दिल्ली पहुँच गया। राजधानी में वह तीन दिन रुका और मुगल दरबार और सेना किंकर्तव्य विमूढ़ हो गई। ऐसे में निजाम ने सम्राट की ओर से भोपाल में मराठों से युद्ध किया, किंतु पराजित हुआ। निजाम ने मालवा मराठों को दिलवाने का वायदा कर उन्हें वापस लौट जाने को राजी किया। साथ ही चंबल व नर्मदा नदियों के मध्य के क्षेत्र पर भी मुगलों ने मराठों का अधिकार स्वीकार किया। इस प्रकार मुगल साम्राज्य का खोखलापन पूर्णतः स्पष्ट हो गया। नंबर तीन, बालाजी बाजीराव 1740 ईस्वी से 1761 ईस्वी तक। बाजीराव प्रथम की मृत्यु के बाद उसका पुत्र जो करीब 20 वर्षीय युवा था, मराठा पेशवा नियुक्त किया गया। 1741 ईस्वी दुराई सराय की संधि द्वारा मालवा मराठों को प्राप्त हो गया था। पेशवा ने कर्नाटक में अभियान किया। कर्नाटक का नवाब दोस्त अली मराठों के खिलाफ युद्ध में मारा गया। दोस्त अली का पुत्र अनवरुद्दीन मराठों को चौथ एवं सरदेशमुखी कर देने पर सहमत हुआ। बंगाल को अपनी अधीनता में लेने के उद्देश्य से मराठों ने अली वर्दी खां के दरबार में एक दूत भेजा। दूत की नवाब अली वर्दी ने हत्या कर दी। इसके बाद मराठे निरंतर बंगाल पर आक्रमण करने लगे। विवश होकर सत्रह ईस्वी में नवाब ने उड़ीसा का प्रांत मराठों को सौंप दिया। साथ ही बंगाल बिहार के बदले 12 लाख रुपए वार्षिक देना स्वीकार किया। दक्कन के मुगल सूबेदार निजामुद्दीन को भी मराठों के समक्ष झुकना पड़ा। भलकी की संधि के तहत निजाम ने अपने राज्य का आधा हिस्सा मराठों को दे दिया। किंतु बालाजी बाजीराव की एक बड़ी दुर्बलता यह थी कि वह रघुजी भोसले जैसे महत्वाकांक्षी मराठा सरदारों पर अंकुश न लगा सके। सत्रह ईस्वी में शाहू की मृत्यु के बाद राजा राम द्वितीय मराठा छत्रपति बना था। बालाजी बाजीराव ने राजा राम द्वितीय के साथ संगोला की संधि पर हस्ताक्षर किए। इस संधि द्वारा छत्रपति के बजाय अब पेशवा मराठा संघ का प्रमुख बन गया था। इस संधि ने मराठा सरदारों की महत्वाकांक्षाओं पर लगा अंकुश हटा दिया। क्षत्रप को सभी मराठे अपना निर्विवाद नेता मानते थे। पेशवा को वह दर्जा न मिल सका। सभी आपस में प्रतिस्पर्धा से भर गए।
होलकर, सिंधिया, गायकवाड़ सभी समकक्ष होने के कारण एक दूसरे की सर्वोच्चता स्वीकार न कर सके। यद्यपि क्षेत्रीय शक्ति की दृष्टि से मराठे सत्रह ईस्वी में अपनी शक्ति की पराकाष्ठा पर पहुँच गए। मराठा घुड़सवार दक्षिण से उत्तर भारत तक फैल गए। अब अधिकांश क्षेत्र मराठों के अधिकार में थे। सभी क्षेत्र चौथ एवं सरदेशमुखी कर देकर मराठों का अधिकार स्वीकार करने लगे थे। आंतरिक प्रतिस्पर्धा के कारण ही दिल्ली की राजनीति में प्रत्यक्ष हस्तक्षेप करने के बाद वे उसे अपने अधिकार में न रख सके। विदेशी मुसलमान सरदारों का एक दल मराठों के विरुद्ध हो गया तथा उस दल ने अफगान नेता अहमद शाह अब्दाली से मराठों के विरुद्ध सहायता मांगी। इसका अंतिम परिणाम हुआ पानीपत का तृतीय युद्ध। मराठों का दिल्ली पंजाब में उलझना और पानीपत का तृतीय युद्ध। सत्रह ईस्वी में नादिर शाह की हत्या के बाद अहमद शाह अब्दाली कंधार का शासक बना था। अब्दाली ने अपने सिक्के चलाए थे, काबुल पर विजय की और आधुनिक अफ़गानिस्तान की नींव रखी थी। अब्दाली का भारतीय शक्तियों से टकराव तब अवश्यंभावी हो गया जब उसने नादिर शाह के वैध उत्तराधिकारी के रूप में पश्चिमी पंजाब पर अपना दावा किया। पंजाब में अब्दाली ने 1748 ईस्वी में प्रथम हमला किया, विफल रहा। द्वितीय आक्रमण सत्रह में हुआ। इसमें अब्दाली ने पंजाब के गवर्नर मोइनुल मुल्क को परास्त किया। मोइनुल मुल्क अब्दाली की अधीनता स्वीकार करने तथा चौदह हज़ार रुपए वार्षिक कर देने पर सहमत हुआ। पंजाब के गवर्नर मोइनुल मुल्क की मृत्यु हो जाने पर कालांतर में पंजाब में अव्यवस्था फैल गई। मुगल वज़ीर इमादुल मुल्क ने अब्दाली से परामर्श किए बिना अदीना बेग खां को पंजाब का गवर्नर बनाया। अब्दाली ने अपनी सत्ता का उल्लंघन माना। अतः जनवरी सत्रह ईस्वी को भारत पर चतुर्थ आक्रमण किया। उसने मुगलों को सबक सिखाने के लिए दिल्ली में प्रवेश किया तथा मथुरा से आगरा तक लूटमार की। अपनी वापसी में अब्दाली ने आलमगीर द्वितीय को सम्राट, इमादुल मुल्क को वज़ीर तथा रुहेला सरदार नजीबुद्दौला को मीर बख्शी तथा अपना एजेंट बनाया। मराठों ने यहाँ पर हस्तक्षेप किया, जिसमें मराठों ने नजीबुद्दौला को दिल्ली से निकाल दिया और 75 लाख रुपए वार्षिक कर के बदले अदीना बेग खां को अपनी ओर से पंजाब का गवर्नर बनाया। इस प्रकार की घटनाओं से कुपित होकर अब्दाली भारत आया। मराठों की ओर से दत्ताजी सिंधिया ने उसे रास्ते में रोकने का प्रयास किया एवं मारे गए। अंततः पानीपत के मैदान में मराठा एवं अब्दाली की सेनाएँ आमने सामने आ गईं। इस समय पेशवा रघुनाथ राव था। उसने सदाशिवराव भाऊ एवं विश्वासराव के नेतृत्व में मराठा सेना भेजी। दोनों सेनाएँ ढाई माह तक आमने सामने रहीं, जहाँ भारत की समस्त इस्लामिक शक्तियों ने अब्दाली का साथ दिया। वहीं मराठे किसी भी भारतीय शक्ति का समर्थन पाने में विफल रहे। अब्दाली ने मराठों का रसद मार्ग पर नियंत्रण कर लिया। इस कारण मराठा सेना वायु पर जीवित थी। 14 जनवरी सत्रह ईस्वी में पानीपत का तृतीय युद्ध लड़ा गया।
सदाशिवराव भाऊ, विश्वासराव सहित 27 मराठा सरदार मारे गए। मराठों की भीषण पराजय हुई। अट्ठाईस हज़ार मराठा सैनिक मारे गए। एक अनुमान के अनुसार कोई भी ऐसा मराठा परिवार नहीं था जिसने अपना कोई सदस्य न खोया हो। मराठों की शक्ति कुछ समय के लिए चूर चूर हो गई। पेशवा बालाजी बाजीराव इसे सहन न कर सका। जून 1761 में पेशवा की मृत्यु हो गई। इस युद्ध पर टिप्पणी करते हुए सिडनी ओवन ने लिखा है, यह दैत्य अभी मरा नहीं है, लेकिन इतनी बुरी तरह कुचल दिया गया है कि एक लंबे समय तक सोया रहा। जब उठकर जागा, अंग्रेज़ इसे समाप्त करने के लिए तैयार बैठे थे। वस्तुतः इस युद्ध का सबसे बड़ा लाभ अंग्रेज़ों को हुआ, क्योंकि उसके सबसे बड़े प्रतिद्वंदी को कड़ा आघात लगा था। नंबर चार, माधवराव, सत्रह सौ इकसठ ईस्वी से सत्रह सौ बहत्तर ईस्वी तक। पानीपत की पराजय को भुलाते हुए माधवराव ने मराठा शक्ति को पुनः संगठित किया। मराठा शक्ति एक बार पुनः उत्कर्ष पर तब पहुँची जब मराठों के संरक्षण में भगौड़े मुगल सम्राट शाह आलम द्वितीय को इलाहाबाद से ले जाकर दिल्ली की गद्दी पर बैठाया गया। माधवराव ने हैदराबाद के निज़ाम और मैसूर के हैदर अली को चौथ देने के लिए विवश किया। इस प्रकार दक्षिण भारत में मराठों का सम्मान बढ़ाया। अहमद शाह अब्दाली से शांति बनाए रखने का समझौता किया। राजपूतों और जाटों को पुनः प्रभाव में ले लिया। पेशवा ने रुहेला सरदार नजीबुद्दौला के साथ भी शांति के लिए समझौता किया। सत्रह सौ बहत्तर ईस्वी में माधवराव की मृत्यु हो गई। इसकी मृत्यु पर ग्रांट डफ नामक विद्वान ने कहा है, मराठों के लिए पानीपत की पराजय उतनी कष्टकारी नहीं थी जितनी इस युवा पेशवा की असामयिक आकस्मिक मौत। एक मौत।